हेलो दोस्तों, welcome to our channel. देखिए दोस्तों, आज मैं आपको लेकर आया हूँ साइंस में रेडियो सक्रियता से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट 24 क्वेश्चन, और ये इस वीडियो का पार्ट तेरह है। इसके पहले जो इस पर बारह वीडियो जो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, अगर आप उसे देखना चाहें तो उसका लिंक जो है आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जो है आप उसे देख सकते हैं। और ये वीडियो जो है आने वाले exams railway, RPF group D, SSC और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाली बेल आइकन है उसे भी ऑन कर दें, क्योंकि मैं डेली ऐसे एक से दो वीडियो अपलोड करता हूं जिसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, और इसके अलावा दोस्तों अब मैं एक अनअकैडमी पर भी एजुकेटर हूँ, तो अनअकैडमी का जो लर्निंग ऐप है आप उसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर उसमें मेरा चैनल Study Our Target सर्च कर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और इसका लिंक जो है आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, रेडियो सक्रियता की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की थी? तो किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? तो हेनरी बेकुरल, ठीक, हेनरी बेकुरल के द्वारा किया गया था। तो इसका right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दो है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता किसका गुण है? तो किसका गुण है? तो नाभिक का। किसका? नाभिक का गुण है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन है, किसी परमाणु के अस्थायी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या होती है, तो प्रोटॉनों की संख्या जो है कितनी होती है? तो न्यूट्रॉनों की संख्या से कम होती है। कितनी होती है? न्यूट्रॉनों की संख्या से कम होती है, तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चार है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की इकाई है, तो रेडियो सक्रियता की इकाई कौन सी है? तो क्यूरी है। कौन सी है? क्यूरी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है, रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है, तो रेडियोधर्मी पदार्थ जो है क्या उत्सर्जित करता है? तो अल्फा कण, गामा कण और बीटा कण, यानी ये तीनों कण जो है उत्सर्जित करता है। तो इसका right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? बहुत बड़े क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। अल्फा और बीटा किरणों की खोज जो है किसके द्वारा किया गया था? तो रदरफोर्ड के द्वारा। किसके द्वारा? रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात है, किस वैज्ञानिक ने गामा किरणों की खोज की थी? तो किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया था? तो रदरफोर्ड के द्वारा। किसके द्वारा? रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आठ है, नाभिक से निकलने वाले विकिरणों में किसकी बेधन क्षमता सर्वाधिक होती है? तो किसकी बेधन क्षमता जो है सबसे अधिक होती है? तो गामा किरणों की। किसकी? गामा किरणों की बेधन क्षमता जो है सबसे अधिक होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन है, अल्फा किरणों पर उपस्थित आवेश है। तो अल्फा किरणों पर उपस्थित आवेश कौन सा है? तो दो इकाई धन आवेश है। कौन सा है? दो इकाई धन आवेश है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस है, बीटा किरणें बनी होती है। तो बीटा किरणें जो है किससे बनी होती है? तो ऋण आवेशित कणों से। किससे? ऋण आवेशित कणों से बनी होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्न में से किसके उत्सर्जन से समभारिक यानी इसोबार का निर्माण होता है? तो किसके उत्सर्जन से जो है इसोबार्स का जो है निर्माण होता है? तो बीटा किरण, ठीक, बीटा किरण के उत्सर्जन से जो है समभारिक का निर्माण होता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है, गामा किरणें है। तो गामा किरणें कौन सी है? तो उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगे, ठीक, उच्च ऊर्जा वाली विद्युत चुंबकीय तरंगे जो है गामा किरणें हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से किस किरण की आयनन क्षमता सबसे कम होती है? तो किस किरण की आयनन क्षमता जो है सबसे कम होती है? तो गामा किरणों की, ठीक, गामा किरणों की आयनन क्षमता जो है सबसे कम होती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से किस किरण की आयनन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो किस किरण की आयनन क्षमता जो है सबसे अधिक होती है? तो अल्फा किरणों की, ठीक, अल्फा किरणों की आयनन क्षमता जो है सबसे अधिक होती है। तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, समस्त रेडियो सक्रिय पदार्थ क्षय होने के पश्चात किसमें अंतिम रूप से बदल जाते हैं? तो किसमें बदल जाते हैं? तो सीसा में। किसमें? सीसा में बदल जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सोलह है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी बेधन क्षमता सबसे कम होती है? तो किसकी बेधन क्षमता जो है सबसे कम होती है? तो अल्फा किरणों की, ठीक है, अल्फा किरणों की बेधन क्षमता जो है सबसे कम होती है और गामा किरणों की बेधन क्षमता जो है सबसे अधिक होती है। तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, यदि किसी रेडियोधर्मी पदार्थ की मात्रा को दो गुनी कर दी जाए तो रेडियोधर्मी क्षरण की दर हो जाती है, तो कितनी हो जाती है? तो दो गुनी हो जाती है। कितनी हो जाती है? दो गुनी हो जाती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। तो पृथ्वी के आयु का आकलन जो है किसके द्वारा किया जाता है? तो यूरेनियम डेटिंग से, ठीक, यूरेनियम डेटिंग से जो है पृथ्वी का आयु का आकलन किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, रेडियो कार्बन डेटिंग से किसका निर्धारण होता है? बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। रेडियो कार्बन डेटिंग से जो है किसका निर्धारण किया जाता है? तो जीवाश्मों की आयु का। किसका? जीवाश्मों का आयु का निर्धारण किया जाता है। तो आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कृत्रिम रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी? तो किसके द्वारा किया गया था? तो एफ जोलियट व आई क्यूरी के द्वारा। किसके द्वारा? एफ जोलियट व आई क्यूरी के द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, वर्ग विस्थापन नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो रदरफोर्ड तथा सांडी के द्वारा। किसके द्वारा? रदरफोर्ड तथा सांडी के द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बाईस है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो ऑटोहन के द्वारा। किसके द्वारा? ऑटोहन के द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी रेडियो सक्रिय तत्व से उत्सर्जित अल्फा किरणें हैं, तो उत्सर्जित अल्फा किरणें कौन सी है? तो हीलियम नाभिक, ठीक है, हीलियम नाभिक तत्व से उत्सर्जित अल्फा किरणें हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारत में बड़े भंडार पाए जाते हैं, तो किस रेडियोधर्मी तत्व के जो है भारत में जो है सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं? तो थोरियम के। किसके? थोरियम के जो है भारत में सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 24 क्वेश्चन जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे दोस्तों, और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो से आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। आप बस वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। Thanks for watching.